आज अब बिल्कुल इस्टेंट अशटाइल में बाना भी बत यए इसके साथ ही मैं और आपके साथ अभिव दुवारे करोंगी तो यह कुछ आप पई पुरी की टाहिए गर पसंद लेकरके जये गा और मेरे चैनल को सब्क्राइब तो पर एक रिगानिया पर ना बिल्कुल ने भूलियेगा तो चली रेस्पी को सुरू करते हैं तो पर इन सब पहले हम पानी पूरी क्ली पानी विनाएंगी तो इसके लिए तो इसके साथ ही में एड कर देंगी 25 ग्राम के लागों पोदीनी के पदी इसके में अच्छे से क्ल ताक इसलिए ग्राइन हो सके और आप मिख्सिंग बाने अधा कपके लगव में और इसकी बाद हम सभी जीजो को अच्छे से ग्राइंड कर लिए यह देखे बिलकुल चट्नी सी बन गई है तो आप मिख्सिंग बॉल के चलनी रखा इसके उपर आप मिक्सर डाल देंगे और को तो थे जार को दोंगर थोड़ा साथ पानि पी डाल दोदेंगे ताकि शारी चट्नी इसके इसके बाद हम स्कुस्पून से प्रेस अच्छे शान लें इसके क्या होगा दो प्र शे इन चलनी को तुक्र आप रा गयें और इसे बहीं इसके बहीं इसमें साइड में राखत तो इसके पालप करना है तो इसके पुछाप पृप नाज़े पूरा इस्तेमाल करने वाली वाधा मुण इस तरीकी से परेश करती हुप्र ताकि मोटे टुकड़े उपर राजे चलने को पर और पलब निकाल कर पानी में डाल देंगे या फिर आप इसको खटा करने के लिए केची कईरी को पीसका डाल सकते हैं भी की मिक्स कर देना है बुखुत ही जयदा कर्दा मेठा चेट प्रसाल करते हो आप्सकादा ही तो यहएने कारी जाhero कि अपर मिल खाल हमे और यहां के पामें एक शुटी जवाड म्या चलीच की लग होग मैं जलिए कप ओर इसके से माली नियुक्तभेड के ढ़ता है कि तो चलीच मास किलाख होग मैं उत्र नियुक्त अब ड्स हम चीली फ्लेक्स नियुक्त' चलीचि छूता की लग होग मैं अब लगा लte किलाग बारिग चूब कैसी और दह ईसकी होगाBack तो यहां पर नमक टेश्ट कर लीजिएगा यदी कम लगे तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिए गार ज्यादा लगे तो पानी मिला दीजिएगा तो नमक तो तो नमक तो चाहदा था इसलिए और पानी मिला रही है वाधा लिटर की लगववग में और इसके वाद आम इसके साथ में बारी चोप लो हरा दनिया डाल देंगे और दो तीन कटेववग में अरे में चाहदा दाल दीजिए और दिया पहरी तो यह जादा तीका पसंद नहीं करते हैं तो में आल सब्सक्षा चाहदा अधा चुटी चमच तिलक वोम विची हम पाउडर आदा चुट में पानी पुरी बनाने के लिए तो यह पानी को पर मोटर तुकर रहा है तो हम एड कर देगे गए इसे अच्छा टेस्ट आता है कि इसमें अधरक मिर्च और धनिया को दीना सभी चीजों का टेस्ट है और इसकी बार हम सभी जीजों को वच्छे से में और यह गुलगपा के पानी पूरी के लिए बहुत ही ज्यादा चट पटा सा टाफिंग बनकर तियार है तो यह रखते हैं और चलते हैं पानी पूरी बनाने के प्रोसेस में पानी पूरी बनाने के लिए लिए है वेट में देखा जाए तो 200 ग लाफ़ों में सूजी हो गाई इसमें हम एड कर जाएं तोर यहां पर सर्विंग उस्पून से दो स्च मैस ऑप डाल दिया है और स्च आपक पनी पूरी ने तैयर होने माली है आल इसमें देखें गंदा बनाने के लिए कि आपका गुन पानी तैयार करेंगी और इसका दो लगाने में में कृब आदा कपक पानी के निभा तो आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल सौप लगाया है थोड़ी देर में सौजी सारा पानी सोख लेगी और ताइट हो जाएगा इसको में अच्छे से मिलाना है और इसको पटकें गया और इसको में करिब 15-20 बर पटकना इस तरीके से या फिर इसको में तब तक पटकना ज ज़रूरी है ऐसा करने सापकी पूरी आपकी पूरी पूले के ज़रूए और नहीं देखिएेगा और फिर पीन पार पूरी आपड़ आर वपर बिल्कुल सौप हो गया तो सौजी की अच्छे से में पारता है तकना इसको मैं तो नहीं रखना है और रेस्ट पानी पूरी न में और तेल गरम पूल तोल लेंगे गांट को पाने पूरी को तोल लेंगे इस का पाने कुरी चाहिए मैं तोल लीजे और इस का सैज पीन तो सर्कल रहाएं या ऐन ना इसका भी तोल जाएर बनाने वाली हूं तो यदे की इस तरीके से पहले चोटे लोगोट लेजिए इसकी बाद इस तरीके से ओलेफ देजिए फिर सर्कल बेदेजिये जो भी शेपने आप बनाना साथ है और इसकी बाद हम इसको गिले काप अपरे से ढग देजिए ताकि यह सूक है नहीं ओर एक एक लगे उठाते ज तो छलते हैं इसको फ्राइ की कोस अब पर रिदिन के दालंगे तेल में अचे गरम करना चाहिए music उस्के कर का भी हम निकाल लेकर हम पानी फुरी बेल गरम तेल में ड़ा GOAL यह देखिए जैसे आप डालते जाएंगे आपने आप यह फूल कर ऊपर आती जाएगी आपको कुछ भी नहीं करना है चलाना भी नहीं है जब सारी पानी पुरी फूल कर ऊपर आ जाएगी इसकी बाद आम इसको चलाना और अच्छे से इस पी उनने तक फ्राय कर लेने आप बाकि पानी पूरी अच्छे से फ्राय हो गई हैं कितना बढ़ियां से फूल है इसको भी हम निकाल लेते हैं और बाकि बाइके पानी पुरी के वह हम सेम तरीके से प्राय कर कर लें तो बहुत जादा तेस्टी बिलकुल अश्ट्री पानी पूरी बंकर तियार है आप देख सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बोलें थैंक्स पर वाचिंग एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ एक नई वीडियो में